Hello traders and welcome to the studio. दो स्टॉक्स हमारे रडार पर आज के दिन थे। सबसे पहला हमारे पास था सन फार्मा एंड सेकंड था इंडिगो। इंडिगो जो कि हमने खुद भी ट्रेड किया है एंड सन फार्मा को पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में हमने शेयर किया था एंड प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL पर भी हमने शेयर किया। सो दोनों ही स्टॉक्स ने अच्छा मूव दिखाया है। हालांकि इंडिगो के अंदर मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा हो चुका था, इस वजह से इस स्टॉक को हमने मॉर्निंग में शेयर नहीं किया था आप लोगों के साथ, जबकि हम इसे, अ, इसके अपोजिट कंपेयर करेंगे सन फार्मा में, तो सन फार्मा के अंदर बेशक मूवमेंट हुआ है बट उतना नहीं हुआ जितना कि इंडिगो के अंदर हुआ। यही रीज़न था कि इंडिगो को हमने किसी भी ग्रुप में शेयर नहीं किया, इसे हमने खुद ट्रेड किया था। इंडिगो जब मूव दिखाता है तो अच्छा मूव दिखाता है, बट ये हम ट्रेड कर लेंगे लेकिन अच्छा मूव दिखाएगा इस होप में हम आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकते इसको। इस वजह से इंडिगो को हमने खुद ही ट्रेड किया, कहीं पर भी शेयर नहीं किया। अब देखिए इंडिगो को रीड करने का रीज़न क्या, अच्छी बात ही हुई है क्योंकि इंडिगो पूरी तरह से साइडवे है, कोई बड़ा मूवमेंट। देखिए मॉर्निंग में हमने इसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, ऑर्डर बुक आप देखोगे तीन सौ, तीन सौ क्वान्टिटीज़ यहाँ पर अपनी लगी हुई हैं। ये देखिए 300 क्वांटिटी के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट है, 2462 पर स्टॉप लॉस है और 2452 पूरा 3000 रुपये का रिस्क है हमारा पूरा, क्योंकि 10 रुपये का स्टॉप लॉस है और 300 क्वांटिटीज हैं और 3000 का प्रॉफिट चल रहा है। और ये कब से है, आप यहाँ पर टाइम देखो कितने बजे ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ है अपना, 947 पर है ना, 947 पर ये ट्रेड हम एग्जीक्यूट करो। 947 के बाद से इस स्टॉक की मूवमेंट देखिए पूरी तरह से साइडवे। और इसके अपोजिट जब आप सन फार्मा को देखोगे तो मॉर्निंग में भी इसने अच्छा मूव दिखाया, थोड़ा सा रिट्रेस हुआ और वापस से देखिए गिर रहा है, तो सन फार्मा अच्छा चला है। ये कुछ चीज़ें होती हैं कि मॉर्निंग में अगर कोई स्टॉक मूव दिखा दे तो उस स्टॉक को ट्रेड नहीं करना है, अगर उसको हम छोड़ देते हैं तो ठीक है, लेकिन बहुत कम ऐसे स्टॉक्स होते हैं जिनको कि 2 या 2.5% के मूवमेंट के बाद भी हम लोग ट्रेड कर लेते हैं। उसी में से एक इंडिगो है, हालांकि इंडिगो भी आज साइडवे ही रहा है। अब बढ़ते हैं रीडिंग की तरफ। ऐसा क्या रीज़न था कि इंडिगो को हमने शॉर्ट किया? इंडिगो इस वक्त अपने लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, प्रॉपर एक लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है। और हमारी 9 जून 2023 की जो कैंडल है इसने इंडिगो का सबसे ब-, बड़ा हाई लगाया है अप में जाकर के 2488 का, ये हमारा हाई है। अभी तक इंडिगो का प्राइस इससे ऊपर नहीं गया है। एंड इसके बाद का जो सेशन रहा है ट्वेल्थ जून, ट्वेल्थ जून के बाद में फिर मार्केट सीधे हमारी नीचे की तरफ गिर गई। वापस से देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, बट इसकी जो वॉल्यूम्स है आप देखोगे कि वॉल्यूम्स लेस होती चली जा रही हैं, वॉल्यूम्स के अंदर कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं हो रहा है। और यहाँ से देखिए प्राइस आपका सीधी जो वॉल्यूम है वो गिर रही है नीचे की तरफ। अब जो दूसरी चीज़ आती है कि वॉल्यूम्स हमारी गिर रही हैं बट प्राइस हमारा बिल्कुल रेजिस्टेंस पर है। एक चीज़ क्लियर ना, वॉल्यूम्स हमारी गिर रहे हैं, प्राइस हमारे रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, क्या हो सकता है? क्योंकि वॉल्यूम्स के थ्रू तो हमें ये दिख रहा है कि ये वीक है और प्राइस बार बार अपने, अ, एक दो और ये तीसरी बार यहाँ पर आज वापस से अपने लाइफ टाइम हाई पर गया और वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। एंड इंडिगो को जो हमने सेलेक्ट किया था आज मनी कंट्रोल से, जो स्टॉक सिलेक्शन का मेथड हमने बताया था, मनी कंट्रोल पर आज मॉर्निंग में इंडिगो अपने पास आया था। सो मनी कंट्रोल को हमने वहाँ से सिलेक्ट किया। अब मनी कंट्रोल का जो मेथड हमने आपको बताया है उसमें वही स्टॉक आता है जिसके अंदर मॉर्निंग में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं, और ये चीज़ आपको दिख जाएगी लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो गई ना, समझ में आया? इसको वापस से एक ड्राइंग में समझिए कि प्राइस अपने एक रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है अप साइड की तरफ और यहाँ से ये नीचे की तरफ गिर गया।
वापस से हमारा प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, छोटी छोटी कैंडल्स बना करके अप साइड की तरफ जा रहा है, लेकिन इसकी जो वॉल्यूम्स हैं ये लेस होती जा रही हैं। इस तरह से ऐसे वॉल्यूम्स लगातार कम हो रहे हैं और प्राइस रेजिस्टेंस पर है। इसका मतलब ये एक वीकनेस की निशानी होती है। वॉल्यूम्स कम है और प्राइस अगर आपका बार बार किसी रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है तो इसका मतलब कि उसके अंदर गिरावट हो सकती है। अगर गिरावट हो सकती है तो यूं ही नहीं है कि आंख बंद करके हम उसको शॉर्ट कर देंगे। प्राइस में हम रेजिस्टेंस के पास अपने कंफर्मेशंस लेते हैं कि क्या यहाँ पर शॉर्ट्स के कंफर्मेशंस बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, है ना। वरना अगर ऐसा ही होता तो हमने जैसे ही इंडिगो ने जैसे ही अपना लाइफ टाइम हाई टच किया है हम यहाँ पर शॉर्ट कर देते, बट हमने थोड़ा सा वेट किया क्योंकि इस हिसाब से देखा जाए तो फिर तो इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई पर हमें शॉर्ट कर देना चाहिए था। तो हमने इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे प्राइस को आने का वेट क्यों किया? क्योंकि इस जगह पर फिर हमें कंफर्मेशंस मिल रहे थे, यहाँ से हमने अपने कंफर्मेशंस लिए। तो 2452 का ये जो लेवल मिला ना, हमने यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। अब यहाँ से भी क्यों किया? आप इस वाली कैंडल को देखो, सिक्सटीन जून की कैंडल, यहाँ पर वॉल्यूम्स कम हो रही हैं एंड प्राइस क्या कर रहा है ना, एक मदर कैंडल फॉर्म कर रहा है। यहाँ पर देखिए ये जो ब्लू वाली लाइन है, एक मदर कैंडल इसने फॉर्म की। अब इस मदर कैंडल के ऊपर हमारा प्राइस चला गया यहाँ पर। अब अगर मदर कैंडल का ब्रेकआउट कोई प्राइस कर रहा है तो, तो फिर स्ट्रॉन्ग ही होता है ना, एक और ये दो, ठीक है। प्राइस अगर इसके ऊपर है तो स्ट्रॉन्ग है, नीचे निकल गया तो वीक है। अब देखिए प्राइस ने एक गैप अप ओपनिंग देखा इस मदर कैंडल के थ्रू, अप में गया और वापस से प्राइस फिर हमारा रेंज के अंदर आ गया। हम जस्ट इस मदर कैंडल की रेंज के अंदर प्राइस के आने का वेट कर रहे थे कि प्राइस वापस से हमारा ब्रेक इन हो जाए, है ना। और ये रिजेक्ट कहाँ से हो रहा था? लाइफ टाइम हाई से। प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स को पढ़ो, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, एक रेजिस्टेंस, वापस से एक मदर कैंडल फॉर्म हुई, मदर कैंडल के ऊपर प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखाई और वापस से इसके नीचे आकर के ये ट्रेड करने लगा। हालांकि मूवमेंट कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं हुआ है, बट अपनी एनालिसिस और रीडिंग के अकॉर्डिंग फिर प्राइस अपने जोन में आ जाने के बाद में दोबारा फिर ऊपर गया भी नहीं है। अब आ जाओ लोअर टाइम फ्रेम के अंदर, और ये जो ब्लू लाइन हम लोगों ने अभी ड्रॉ की है इसके पास से हो रहे मूवमेंट्स देखो आप, एक कितना अच्छा गैप अप हम लोगों को मिला। यहाँ से देखिए गैप अप, प्राइस नीचे, एक ग्रीन कैंडल, और जैसे ही प्राइस ने यहाँ पर हमें हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशंस दिए मॉर्निंग में ही 9:45 के बाद जैसे कैंडल्स बनने स्टार्ट हुई, यहाँ पर हमें कंफर्मेशंस मिले एंड ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। और ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो ना, डे की फर्स्ट ग्रीन कैंडल, डे की जो सबसे पहली कैंडल है, इसके हाई पर 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। थोड़ा सा आप देखो कि 2462 पर अपना स्टॉप लॉस है, एग्जैक्ट वो नहीं है, 2462। क्लियर हुआ ना। हमने बिल्कुल प्राइस ने जैसे ही इस वाले लेवल को टच किया है, यहाँ पर हमने सीधे सीधे शॉर्ट नहीं कर दिया, प्राइस नीचे आया, एक रिट्रेसमेंट, वापस हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा सस्टेन करा और हमें स्टॉप लॉस की बहुत अच्छी सी कैंडल मिल रही है और बहुत अच्छा स्टॉप लॉस हमारा आ रहा है। 0.5% से भी कम का मेरा स्टॉप लॉस बन रहा था, तो यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया।
अब देखिए टारगेट क्या निकल सकते थे। टारगेट हम जो मॉर्निंग में मान करके चल रहे थे, हमें सिंपली वन टू थ्री चाहिए था। यहाँ तक हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि प्राइस का ये जो सबसे पहला, यहाँ पर हमें अपने टारगेट्स बुक करने थे, बट मूवमेंट्स हुए ही नहीं वहाँ तक, प्राइस आया ही नहीं और ये साइडवे ही रह गया। अगर आता और इसने two four two three point three zero, ये दस और बीस पैसे का फ़र्क है, फाइव ज़ीरो था ये, हाँ ये वाली कैंडल। तो जैसे प्राइस इस लेवल पर आता और अगर ब्रेकआउट हो जाता ना तो इसके नीचे हमें करीब एक परसेंट का मूवमेंट और मिल जाता, क्योंकि बहुत सारे पेंडिंग ऑर्डर्स हमें यहाँ पर दिख रहे हैं, तो मूवमेंट अच्छी आती है इसके अंदर। ये हमारी ओवरऑल आज के एनालिसिस है इंडिगो को लेकर के। एक जो पॉइंट ऑफ व्यू आप ले सकते हो कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस पर है, उस रेजिस्टेंस से मूवमेंट डाउन साइड की तरफ again up, again down, again up market जा रही है, और अप में जाते हुए अगर वॉल्यूम्स आपको कम दिख रही हैं कि वॉल्यूम्स लगातार एक दूसरी कैंडल से कम आ रही हैं इस तरह से, और प्राइस हमारे रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, इस जगह पर आप अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लो, वॉल्यूम्स को ऐसे पढ़ो, आप देखोगे कि आपके प्राइस एक्शंस में इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं, प्राइस एक्शन आपका और बेहतर होता जा रहा है। स्टॉक सिलेक्शन की वीडियो अगर आपने नहीं देखा ना तो वो शायद थर्ड या फोर्थ क्लास, थर्ड या फोर्थ वीडियो है जिसमें स्टॉक सिलेक्शन का बहुत अच्छा मेथड हमने बताया, वहीं से इंडिगो भी हमने सेलेक्ट किया, तो उस वीडियो को देख लो, लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। अदरवाइज अगर हम नहीं रखते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक तो आप होम पेज पर जाना, अपने चैनल के होम पेज पर जैसे ही आप जाओगे स्टॉक सिलेक्शन का सबसे लेटेस्ट वीडियो है वो आप देख सकते हो, बहुत ईजिली मिल जाएगा। क्लियर ना? इस तरह से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। एंट्री लेने के लिए यहाँ पर कोई भी फॉर्मेशन देखो, शॉर्ट करना है तो बेरिश फॉर्मेशन के नीचे शॉर्ट करो, बाई करना है तो बुलिश फॉर्मेशन के बनने का वेट करो और बाई करो, नेकेडली मत कर दो। अब जैसे यहाँ पर देखिए सन फार्मा ने कितना अच्छा मूवमेंट दिखाया है, इसको हम आपको दिखाएं। देखिए डे टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे तो प्राइस ने एक रेजिस्टेंस बनाया था, ये वाला रेजिस्टेंस। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में प्राइस ने अपसाइड की तरफ में क्लोजिंग कर दी थी। अब अगर ये स्ट्रांग है तो इसे ऊपर चला जाना चाहिए, बट क्या हुआ ना, एक गैप ऑफ ओपनिंग और वापस से प्राइस हमारे सपोर्ट पर आ गया। ये सपोर्ट पर आ ही क्यों रहा है? अगर प्राइस को ऊपर की तरफ निकलना है तो जो क्लोज प्राइस था, ये जो क्लोज प्राइस है, यहाँ से सपोर्ट लेकर के भी तो ये अपसाइड की तरफ जा सकता था ना, ये नीचे की दिशा में क्यों आया? ऐसे सवाल पूछे, क्वेश्चन, तो थोड़ा सा लॉजिक लगाइए, ये नीचे की दिशा में क्या करने आया यहाँ तक? और अगर आता है तो ये जो सपोर्टिव बन रहे हैं, सपोर्ट्स हमारे फॉर्म हो रहे हैं, यहाँ से प्राइस हमारा फिर ऊपर की तरफ चला जाए। बट प्राइस इसी जगह पर कुछ इस तरह से मूवमेंट कर रहा था। मॉर्निंग में देख करके लगा कि अगर ये लेवल हमारा गया तो ये शॉर्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर सिंपली हमने लिख दिया कि सन फार्मा को हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट करेंगे, टारगेट हमारा वन परसेंट के करीब का रहेगा। लेकिन जैसे प्राइस फिर हमारा नीचे की तरफ है, इसके अंदर हम देख रहे हैं कि वॉलेटिलिटी बहुत कम हो गई, बहुत कम वॉलेटिलिटी हो गई है एंड वॉल्यूम्स भी बिल्कुल ड्राई होती चली जा रही है हमारी, तो वॉल्यूम्स के अंदर भी हमें जान नहीं दिखी। ये देखिए, इस वजह से फिर हमने यहाँ से बाहर निकलने को बोल दिया, कुछ क्वांटिटीज बुक करके फिर यहाँ से बाहर निकल। ओके, तो ये दो स्टॉक्स थे, दोनों स्टॉक्स ने अच्छा मूव दिखाया।
अच्छे मूव का मतलब कि स्टॉप लॉस हमारा दोनों ही ट्रेड्स के अंदर SAFE रहा, सिक्योर रहा, बहुत अच्छा रहा। इसीलिए हम बार बार ये हिदायत देते हैं कि प्राइस एक्शंस को पढ़ो, सीखो, रीडिंग पर अपना टाइम स्पेंड करो, ना कि यह फ्यूचर ऑप्शंस ये वो फलाने ढिमकाने पर आप देखा देखी जाओगे ना किसी को तो सिवाय लॉस के और कुछ नहीं होना है, कुछ भी नहीं होना है। आपको सिखाएगी इक्विटी ही। अदर सेगमेंट से अगर आप सीखने जाओगे तो आपसे पैसा ले लिया जाएगा। आप सोचो कि यार वहाँ से भी हमने जुगाड़ करके थोड़ा बहुत पैसा अपने डीमेट में डाला है, थोड़ा थोड़ा ही रिस्क लेंगे। आपको पता है एक, एक लॉट के साथ भी अगर आप काम करते हो ना तो कितना बड़ा नुकसान हो सकता है आपका। और ये बातें हम बार बार बोलते हैं, हर वीडियो में बोलते हैं, सिर्फ इसीलिए कि इस चीज़ को समझो। अगर आपको सीखना है ना, प्रैक्टिस करनी है, तो क्यों आप निफ्टी, बैंक निफ्टी या अदर सेगमेंट्स में क्यों जाओ? प्राइस एक्शंस तो वही लगने हैं ना। निफ्टी फिफ्टी के कुछ हाई वेटेज स्टॉक्स उठा लो, उसमें काम करो, वो कुछ अलग मूवमेंट या अलग प्राइस एक्शन नहीं बना देगा। खुद पढ़ो, खुद समझो, खुद देखने की कोशिश करो। ये बोला जाता है हमसे जब इन जनरल हम किसी से बात कर रहे होते हैं फिर कि हमें प्रॉफिट नहीं करना है, हम तो बस सीखने के लिए वहाँ पर काम और एक लॉट के साथ ही काम करते हैं। हम पूछते हैं जब सीखने के लिए ही काम करो तो फिर इक्विटीज़ में काम क्यों नहीं करते? मन में कहीं ना कहीं अंदर ये चल रहा होता है ना, ये लालच होता है कि यार ऑप्शंस में अगर काम करेंगे ना तो इक्विटी से ज़्यादा प्रॉफिट मिल जाएगा हमको, और एक कैंडल लेकर के हम निकल जाएंगे बाहर। एक कैंडल के चक्कर में आप चार चार पाँच पाँच कैंडल्स दे करके आते हो। हज़ार रुपये का प्रॉफिट लेना ना, इस चक्कर में आप दो हज़ार तीन हज़ार, और हम कम बोल रहे हैं, तीन तीन हज़ार रुपये का आप लॉस दे करके आते हो मार्केट में। पूरे हफ्ते आप प्रॉफिट करके लास्ट फ्राइडे सेशन में एक्सपायरी है, सॉरी फ्राइडे के थर्सडे को एक्सपायरी है, मज़ा आएगा, आप लॉस करके आते हो। पूरे हफ्ते आप काम करोगे, फ्राइडे का सेशन आएगा फिर लॉस। तो ये हम किसी तरह की कोई नेगेटिविटी हम नहीं भर रहे हैं कि एक पर्टिकुलर सेगमेंट को लेकर के हम कोई नेगेटिविटी फैला रहे हैं, है ना, या हम कुछ गलत बात बोल रहे हैं। ये चीज़ आप खुद भी समझते हो। प्रैक्टिस अगर करनी है कम क्वान्टिटीज़ के साथ में इक्विटी में प्रैक्टिस करो, प्रॉफिटेबल हो जाओ, उसके बाद में जाओ ऑप्शंस में काम करो, है ना, उससे कुछ फ़ायदा होगा आप ही के इसमें फ़ायदा, आप ही के इसमें पैसा बचता है, इसमें आपकी मेहनत, मेहनत तो नहीं बचे, क्योंकि मेहनत तो आपको उतनी ही करनी पड़ेगी, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, लेकिन क्या होगा ना, बड़ी बात है पैसा बचेगा, एक सही दिशा मिलती है काम करने की, एक सही वे मिलता है काम करने का। अदरवाइज़ ये सही तरीका नहीं होता है काम करने का। पहले इक्विटी सीखो, इक्विटी में मास्टर हो जाओ, प्रॉफिटेबल हो जाओ, एंड प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो जाने के बाद में आप डेरिवेटिव्स में जाकर के काम करो। अगर डेरिवेटिव्स आप इस वजह से स्टार्ट करो कि हम प्रॉफिटेबल हो जाएंगे, फिर धीरे धीरे क्वांटिटीज इंक्रीज कर देंगे, तो डेरिवेटिव्स में काम करते करते प्रॉफिटेबल तो नहीं होना है आपको, है ना। ये बात हमारी कहीं आप लिख लो। तो कुछ कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है, करीब तीन, तीन हज़ार तीन सौ के आसपास तीन हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, और हमें अब होल्ड करने का मन भी नहीं कर रहा है क्योंकि काफ़ी देर हो गई इसको होल्ड करते करते, वो मूवमेंट्स भी बन नहीं रहे हैं। तो cancel, stop loss order cancel.
पोजीशन में अगर टू थाउजेंड लीजिए, देखिए कितने कित, कैसे ऊपर two triple four point nine. चलिए एग्जिट मार देते हैं, square of N S C. Okay, दो हज़ार तीन सौ दस रुपये का प्रॉफिट। <laughs> साइड में मार्केट में यही होता है, आप समझ पता नहीं लगा पाओगे कि जिस दिन आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हो उस दिन बड़ा प्रॉफिट हो गया, बड़ा लॉस हो जाएगा, क्योंकि अब तो हमने या फिर बड़े प्रॉफिट बड़े लॉस की जगह एक चीज़ और होती है कि साइड भी हो जाएगा। तो अपना तो काम यही है कि एक हाई प्रोबेबिलिटी का स्टॉक आप सेलेक्ट करो, ट्रेड एग्जीक्यूट करके छोड़ दो। कई बार होता है तेरह तेरह चौदह चौदह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हमने निकाला, सत्रह हज़ार का निकाला, बीस हज़ार का निकाला। कई बार होता है बीस रुपये नहीं मिलते, <laughs> इस तरह से वो साइड भी होता है। कोई बात नहीं, दो हज़ार तीन सौ का प्रॉफिट है। बड़ी बात यह है कि जो स्टॉप लॉस हमने लगा करके अपना रखा तो वो स्टॉप लॉस हमारे लास्ट तक SAFE रहा, विच इज़ इनफ, मेरे लिए उतना काफ़ी है। बाकी प्रॉफिट तो हम आज नहीं तो कल प्रॉफिट तो निकाल ही लेंगे, निकालते हैं। So thanks, good bye and we will meet again.